हेलो फ्रेंट्स आइम अप्रती वेलकम बेक टू आर चैनल प्लांट से स्पेस आज हम शेयर करेंगे क्यूपिया हाइसोपिफोलिया प्लांट जिसका कॉमन नेम है मेक्सिकन हैदर या पाल्स हैदर ये जो प्लांट है ये एक एवर ग्रीन श्रब है और बहुत प्यारे छोट से पॉली बैग में लगा हुआ प्लांट है जिसको आज हम छोटे पॉट में ही शिप्ट करने वाले हैं क्योंकि आज हम आप से यह भी शेयर करेंगे कि अगर आपके पास बड़ा पॉट फिलहाल नहीं है तो आप प्लांट को किस पॉट में लगाएं तो इस प्लांट को आ नर्सरी से लाया हुआ प्लांट है उसको एक हेल्धी पॉटिंग मिक्स की जरूरत है और अगर हम उसको पॉली बैग में ही रहने देंगे तो वह अच्छी ग्रोथ नहीं कर पाएगा तो फिलहाल आपके पास जो भी छोटा पॉट है आप उसमें यह प्लांट या कोई भी नया पॉट अवेलेबिल होगा तब आप उसको उसमें शिप्ट कर सकते हैं नये पॉट में क्योंकि तब तक उसकी रूट काफी अच्छे से फैल चुकी होंगी और वह इजी ली पॉट से बाहर भी आ जाएगा तो जैसे कि हमने यह जो प्लांट है इसकी पॉली बैग हटा तो आप देख सकते हैं कि इसमें रूट अल्रेडी इतनी फैली हुई है तो अब इसे नये पॉटिंग मिक्स की जरूरत थी नहीं तो यह जो रूट बाउंड इसकी हो जाती है अगर बंद जाती तो फिर अच्छी ग्रोथ नहीं कर पाता ऐसे रखा रखा ही यह सूख जाता क्योंकि आज कल गर्मियों के दिन चल रहे है और टेम्परिचर हाई होने लगा है तो जैसे कि यह प्लान कटिंग से इजिली ग्रो हो जाता है तो सौयल को हलका हलका से हटा देते हैं जो नर्सरी पे से आई है क्योंकि नया पॉटिंग मिक्स जो है उसमें फोर्टिलाइजर निकाल कर याईसा कायासा क्योंकि रूट्स पूरीकश छोंगी ये नए मिट्टी आदा खाद ले लीजिए उसमें भी आप इसको ग्रो कर सकते हैं और बार-बार कोई फर्टिलाइजर की इसको जरुवत नहीं होती है साल में चार बार भी अगर आप इसको कावडंग वर्मी कंपोस्ट या केचिन वेस्ट मैनियोर जो भी आपके पास के लिए अच्छा नहीं होता है बस कुछ प्लांट्स होते हैं जैसे अम्रेला प्लांट है वो बहुत अच्छे से ग्रोथ कर लेता है ओवर मॉस्टर में भी लेकिन इस तरह के जो प्लांट्स होते हैं इसमें आप ओवर मॉस्टर बिल्कुल ना बनाएं प्लांट को आप से जरूर देखिएगा आपको 100% डिजर्ट मिलेगा अभी इस पे कम फ्लावर्स हैं क्योंकि नया नया प्लांट नर्सरी से आया है लेकिन आगे जाकर ये पूरा प्लांट टाइनी फ्लावर्स से छोटे-छोटे फ्लावर्स से भर जाता है रीपॉर्टेंग के बाद किसी भी प्लान को डायरेक्ट सनलाइट में ना रखें दो से तीन दिन और दो से तीन दिन के बाद आप उसको सेमी शेड में रख सकते हैं और फिर उसके बाद आप डायरेक्ट सनलाइट में रख सकते हैं थैंक्यू